चलिए स्टुडेंट हम लोग आईसो टोफ साफ हाइडोजन पढ़ते हैं आईसो टोफ साफ हाइडोजन आईसो टोफ साफ हाइडोजन आईसो टोफ साफ हाइडोजन पढ़ते हैं तो सबसे पहली बात यह है कि आईसो टोफ क्या होते हैं तो आईसो टोफ में बस दो चीजें याद करना है कि Z same Z क्या होता है, atomic number क्या होता है, atomic number atomic number same Z क्या हो Z same हो but यह क्या हो, यह क्या होता है mass number mass number, यह क्या हो different but simple सी बात है कि जिसमें Z same हो, a difference हो, वो क्या होगा यह सारे क्या होंगे isotopes होंगे यह कहीं element के सारे nature में exist करेंगे यह कहीं element के same element के क्या होंगे, variety होंगे जैसे hydrogen की बात करें तो hydrogen में 3, 3 isotopes होते हैं पहला है, proteome दूसरा है, पहला है proteome, पहला जो element है, पहला जो isotope है, proteome दूसरा है deuterium deuterium और तीसरा है tritium tritium 3 isotopes हैं hydrogen के proteome, deuterium और tritium तो मैं अगर मैं बात करूँ कि इसमें number of proton कितना है number of अगर मैं इनको रेप्रेजेंटेशन की बात करूँ इनके रेप्रेजेंटेशन की बात करूँ तो रेप्रेजेंटेशन इनका क्या होगा रेप्रेजेंटेशन इनका क्या होगा जैसे मैं P लिखूँ 1 लिखूँ 1 लिखूँ या लिखूँ hydrogen को yes, yes लिखूँ जामज पार हैं या मैं लिखूँ D 1, 2 या लिखूँ hydrogen 1, 2 या मैं लिखूँ T13 या मैं लिखूँ EH13 तो जो सिंबल के लेफ साइड नीचे की ओर होता है अटामिक नंबर सिंबल के उपर लेफ साइड में जो होता है मास नंबर है तो यह जो है यह जेड है यह जेड होता है और यह होता है तो बताएए मास नंबर दिफरेंस है की नहीं है जेड सेम है की नहीं है तो यह आइसो टोफ्स होंगे इनका नेम उपर लिखा जा चुका है यह नेम होंगे यह कितने नंबर में होते हैं तीन नंबर में होते हैं नेम, प्रोटियम, डिउटेरियम, ट्राइटियम और इनका रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं आप लोगों को बताया गया अगर मैं इनके बारे में बात करूं नंबर आफ प्रोटान में नंबर आफ प्रोटान की बात करें तो इसमें भी एक प्रोटान होता है इसमें भी एक प्रोटान होता है इसमें भी एक प्रोटान होता है अगर आफ नंबर आफ न्यूटान की बात करें तो number of neutron भी इसमें एक भी neutron नहीं होता है प्रोटियम दुनिया का ऐसा element है पूरे universe का जिसमें एक भी neutron नहीं होता है जबकि इसमें एक neutron और इसमें दो neutron होता है तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा तो mass number क्या हो जाएगा mass number क्या होता है mass number a equal to होता है z plus sorry p number a proton p plus n p मतलब या तो z कर दें या तो p number a proton को ही z कहते है तो z plus n तो z plus n क्या होगा one, two, three तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा अगर हम इसका abundance की बात करें abundance की बात करें abundance in nature तो nature में इनका abundance कितना है तो इसका जो है 99.98 वाँ, very interesting point 99.98 परसेंट प्रोटियम पाया जाता है और यह 0.015 परसेंट और यह 10 की पावर माइनस 15 परसेंट पाया जाता है तो देख पार हैं इनका nature में abundance कितना है very interesting point है कि प्रोटियम और इसका common name की बात करें common name तो common name की बात करेंगे तो इसे बोलेंगे light hydrogen light hydrogen light hydrogen इसे कहेंगे heavy hydrogen क्या बोलते हैं heavy hydrogen इसे बोलते हैं heavy hydrogen deuterium को बोलते हैं heavy hydrogen और Tritrium को बोलते हैं Radioactive Element, Radioactive Hydrogen, Radioactive Hydrogen, Radioactive Hydrogen, तो Tritrium की जो ये Radioactive, अगर मैं बात करूँ Radioactive Stability की, तो Radioactive Stability, Radioactive Stability की बात करें, तो पहले बात तो ये Radioactive Element, Proteum नहीं होता है, Deuterium भी Radioactive Element नहीं होता है, जबकि Tritrium Radioactive Element होता है, और इसकी जो Half Lifetime होती है, इसकी Lifetime होती है, ये इसकी होती है 12 मिनेट, 12 मिनेट, 12 मिनेट इसकी Radioactive Stability होती है, तो ये है important point, students, आप लोगों को समझ में आ गया होगा, Isotopes Hydrogen के 3 होते हैं, Proteum, Deuterium और Tritium, Very Interesting Point है, कि इसे Light Hydrogen कहते हैं, सबसे जादा नेचर में 99.98% Proteum पाए जाता है, Deuterium का percentage आपके सामने है, Tritrium very, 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 लेस इमाउंट में, Thank you for watching, student, thank you for watching.